जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में आपका एक बार फिल से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभारे है दोस्तों अगर अभी आप किसी परिशानी या तकलीफ से गुजर रहे हैं तो स्क्रिन के ऊपर मेरे नंबर चल रहे हैं आप वोट्सर पर अपोर्डमेंट लेकर आप हमसे बात कर सकते हैं उसका शुर्क उसका फीस लाग हो दोस्तों कहीं बार हम और आप यह गलती कर देते हैं कि किस भवान की पुजा करें और इससे कहीं हमारी उन्लती रुखी तो नहीं है हम जाने ऑंजाने में कुछ ऐसी गलतिया कर देते हैं जिसके वजह से हमें ये पता नहीं होता है कि हम किस तरह से चीजों को मेनेज करें तो आज इस पूरे वीडियो में हम यही बात करेंगे कि कहीं आपके उन्यत्य इस वजह से तो नहीं रुकी हो और आप डेफिनेटली ये बात मानिये ये बात जानिये कि ज़्यादा तर जात्कों के साथ ये चीज जरूर घटित होती है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्पून है जिससे आपके जिवन में कई सारी परिशानी ये तकलिफ से आप बहुत आसकते है एक छोटा सा निमेदन में करना चाहता हूँ के अगर अभी तक आपने चेनल को सब्सक्राइब नहीं क्या आए चेनल से नहीं जुड़े हैं प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल से जुड़े, कमेंट्स में लिखे हो, नमस्षिवाय, जैशु शंबो, हर हर महादे हो, पर अगर कुछ भी बात आपको स्टूड़ी मच्छी लगती हो, तो उसे जरूर कमेंट्स में लिखे, और वीडियो को अपने दोस्तो के साथ शेयर करना मत बुलेगा, कुंड़ी का विशलेश ने दी हमसे करवाना चाहते हैं, तो स्क्रीन को नमबर चली रहे, वाट्स अप पर आपॉर्मेंट ले, फिर आप बात कर सकते हैं, सबसे पहली और मुख्य बात है कि अक्सर मैंने लोगों को देखा है कि वो अपनी कुल देवी के प्रती पूर्ण शद्धावान नहीं होते हैं, मतलब बहुत सारे जातक तो होते हैं, लेकिन अपनी कुल देवी पहले तो पता करूं कि हमारी कुल देवी कोन है, जादतर जातकों को पता है, लेकिन बहुत सा जातकों को नहीं पता है, दूसरी कि कुल देवी जहां भी हो वहां जाकर दरशन परिवार सहीत एक बार जरूर करें क्ल देवी जो होती हो हमारे पुर्वजो द्वारा जो हम जहां से हमारी उत्पत्ति हुए जिन देवी का हम पर असीम क्रपा है उनकी सरणागत हमें सबसे पहले होना होगा और कुल देवता हर एक व्यक्ति के हर एक गोत्र के हर एक व्यक्ति के कुल देवता और कुल देवी अलग अलग होते हैं तो पहले तो उन्हें जाने और उनकी सरणागत जरूर हो और अगर नहीं हुए हैं और मालजी कुल देवी नहीं पता है तो कोई भी देवी जो आपके शक्ति पीठो आपके घर के आसपास उन्हें अपनी कुल देवी मानकर क्योंकि देवी का सुरूर्प सभी एक है और कुल देवता जो भी अपने घर के पास प्रख्यात बंदीर हैं उन्हें कुल देवता मानकर आप कर सकते हैं क्योंकि कुल देवी और कुल देवता की खरपा से ही हमारे जीवन में उन्निती होती है हमारे जीवन में बहुत सारी positivity होती है कुल देवी का साल में एक दिन आता है उस दिन को परिपूर्ण होकर आप मनाएं उपास करें जो भी व्योस्ता है आपसे हो से कि उपास करें वो कोशिश करें कुल देवी और कुल दिन जरूर ये चीज करें और इसे से हमारी जो है उन्नती रुखी हुई है, इसी से हमारे परिवार की गुरूध इसी से कहीं सारी चीजें रुखे हुई है झाल झाल